नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा से स्पाइस जेट एक नया विमान शुरू करने जा रहा है और ये है बोइंग 737 मैक्स 8 विमान जो अभी हाल ही में री इंट्रोड्यूस किया है स्पाइस जेट ने और ये बेंगलुरु से ये विमान पहली बार दरभंगा आ रहा है। तो दरभंगा के इतिहास में एक और जो है वो स्वर्णिम दिन जो है वो आज है जब बोइंग का मैक्स विमान दरभंगा में लैंड होने जा रहा है और ये इन रूट है बेंगलुरु रूट से। आपको बता दें कि अभी हाल ही में स्पाइस जेट ने इसे री इंट्रोड्यूस किया है। तो ये इन रूट देखिए फ्लाइट रडार का दिखा रहा है कि बेंगलुरु से Darbhanga seven three seven max eight विमान जो है वो फ़्लाइट इसकी टेक ऑफ हो चुकी है और ये रास्ते में और ये कुछ ही क्षणों में ये दरभंगा में लैंड कर जाएगा। ये आपको इन रूट दिखाई दे रहा है विमान। तो बेंगलुरु रूट पर ये पहली बार स्पाइस जेट ने इंट्रोड्यूस किया है दरभंगा बेंगलुरु रूट पर और हो सकता है ये आगे दिल्ली और मुंबई रूट पर भी ये विमान लाए, क्योंकि बहुत दिनों से स्पाइस जेट की कोशिश थी कि इसे दोबारा दोबारा से लाया जाए। आपको बता दें कि ढाई साल बाद ये विमान वापस आ रहा है और ये कंपनी के लिए बहुत फ़ायदे का विमान है, इसलिए क्योंकि इसमें ऊर्जा जो है ईंधन कम खपत होती, बीस परसेंट ईंधन कम खपत होती है। साथ ही ये साउंड बहुत कम करता है और बेहद उन्नत विमान है, लेग स्पेस भी थोड़ा इसमें अच्छा है। तो कुल मिलाकर के ये काफ़ी उन्नत विमान है, हालांकि सीटिंग कैपेसिटी उतनी ही है लेकिन एफिशिएंसी ज़्यादा है। तो ये विमान पहली बार दरभंगा आ रहा है, सेवन थ्री सेवन मैक्स विमान स्पाइस जेट ने इसे बहुत ही हाल के दिनों में बहुत ही ग्रैंड वेलकम री वेलकम किया। और सैटरडे नवंबर ट्वेंटी सेवन साफ साफ दिखा रहा है बेंगलुरु का ये विमान। और यहाँ पर देखिए आप Boeing seven three seven max eight विमान साफ साफ शो कर रहा है। तो ये विमान दरभंगा में पहली बार आ रहा है। सिर्फ ये आज के डेट में बेंगलुरु दिल्ली फ़्लाइट, पटना बेंगलुरु और बेंगलुरु पटना और दरभंगा बेंगलुरु, तो बेंगलुरु के तमाम शहर आज से ये यात्रा कर पाएंगे, सेवन थ्री सेवन मैक्स eight की यात्रा कर पाएंगे और इसका आनंद उठा पाएंगे। तो दरभंगा भी उस लिस्ट में शामिल हो गया है। और इस विमान को आपको बता दें, ढाई साल पहले दो मेजर विमान हादसा हुआ था इसी कंपनी का मैक्स का। उसके बाद इसे पूरी दुनिया में ग्राउंड कर दिया गया था इस विमान को, जिसमें स्पाइस जेट के, के पंद्रह विमान भी थे, जो दोबारा अब इसको धीरे धीरे फेज़ वाइज इसको लाया जा रहा है। और उम्मीद है कि आने वाले दस पंद्रह दिनों में सारे विमान वापस आ जाएंगे और इससे इसका लोगों को लाभ मिलता रहेगा। दरभंगा के लोग और मिथिला के लोगों को भी इसका फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं Darbhanga Rocks और bihar on spot भी। शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।